कर चले हम फ़िदा जानो तन साथियों। अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों।
कर चले हम फ़िदा, कैफ़ी आज़मी। अतहर हुसैन रिजवी का जन्म 19 जनवरी 1919 में उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ ज़िले के मजमा गाँव में हुआ था। आगे चलकर वे कैफ़ी आज़मी के नाम से मशहूर हुए। कैफ़ी आज़मी प्रगतिशील उर्दू कवियों की श्रेणी में सर्वोपरि हैं। कैफ़ी की कविताओं में विविधता देखने को मिलती है। एक तरफ़ वे सामाजिक और राजनैतिक जागरूकता का समावेश अपनी कविताओं में करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ़ हृदय की कोमलता भी उनकी कविताओं में विद्यमान है। कैफ़ी आज़मी ने हिंदी फ़िल्मों के लिए भी सैकड़ों गीत लिखे हैं। कैफ़ी को उनके रचनाकर्म के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार के साथ कई अन्य पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। 10 मई 2002 को कैफ़ी आज़मी ने यह संसार छोड़ दिया। आज हम बात करेंगे उनकी एक प्रतिनिधि कविता की, जिसका नाम है कर चले हम फ़िदा। यह कविता फ़िल्म संगीत का महत्वपूर्ण हिस्सा रही है। आज भी कर चले हम फ़िदा को यूट्यूब चैनल पे मात्र लिख देने भर से आप सुन सकते हैं। तो लीजिए कविता का पहला काव्यांश। कर चले हम फ़िदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस थमती गई, नब्ज जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। मरते मरते रहा बाकपन साथियों, मरते मरते रहा बांकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। प्रस्तुत गीत युद्ध की पृष्ठभूमि पर बनी फ़िल्म हकीकत के लिए लिखा गया था। यह ऐसे ही सैनिकों के हृदय की आवाज़ बयान करता है जिन्हें अपनी देशभक्ति पर गर्व है। इसी के साथ उन्हें अपने देशवासियों से कुछ अपेक्षाएँ भी हैं।
जिनसे उन्हें अपेक्षाएँ हैं, वे देशवासी कोई और नहीं, हम और आप ही हैं। अतः हमें भी कोशिश करनी चाहिए कि हम अपने देश एवं देशवासियों के प्रति अपने कर्तव्यों का ईमानदारी एवं निष्ठा के साथ निर्वहन करें। इस काव्यांश में युद्धभूमि में सैनिक देश की रक्षा करते हुए अपने प्राणों को न्यौछावर करते समय अन्य साथियों से कहते हैं कि हम तो देश की रक्षा के लिए अपना शरीर और प्राण न्यौछावर करके इस दुनिया से जा रहे हैं। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, तुम ही इसकी रक्षा करना। हमारी साँसें अब रुकने लगी हैं, ठंड के कारण नाड़ी भी जमने लगी है, फिर भी हमने अपने कदमों को आगे बढ़ने से नहीं रोका है। शत्रु से लड़ते लड़ते सिर कट जाने पर भी जरा दुख नहीं है, बल्कि हमें इस बात पर गर्व है कि हमने हिमालय पर्वत के सिर को कभी भी झुकने नहीं दिया। हिमालय अर्थात देश के मान सम्मान को ठेस नहीं लगने दी। मरते समय भी हमारे मन में बलिदान और संघर्ष का जोश बना रहा। अंतिम समय तक भी हमने हिम्मत और साहस से शत्रुओं का सामना किया। अब इस देश की रक्षा का भार तुम्हें सौंप रहे हैं, अर्थात देश की बागडोर तुम्हारे हाथ में है, अतः इसकी रक्षा करना अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। काव्यांश दो इस प्रकार से है। जिंदा रहने के मौसम बहुत हैं मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे, वो जवानी जो खूह में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। युद्धभूमि में उपस्थित सैनिक अन्य सैनिकों से कहता है कि जीवित रहने को तो हमें अनेक अवसर मिलते हैं, परंतु देश की रक्षा में मर मिटने के अवसर बार बार नहीं मिलते। जवानी की अवस्था ही वह अवस्था होती है जिसमें सौंदर्य, प्रेम और जोश चरमोत्कर्ष पर होता है। यदि उस जवानी में देश की रक्षा करते हुए खून नहीं बहाया तो वह जवानी भी व्यर्थ है। अर्थात युवाओं को देश रक्षा के लिए हमेशा आगे रहना ही चाहिए। आज हमारे लिए हमारी धरती ही दुल्हन है और हमें उसे उसी की रक्षा में अपना सर्वस्व न्यौछावर करना है। अब यह देश तुम्हारे हवाले है, इसकी रक्षा के लिए बलिदान के मार्ग पर बढ़ चलो। अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। काव्यांश तीन इस प्रकार से है।
राह कुर्बानियों की न वीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए काफिले। फतह का जश्न इस जश्न के बाद है, ज़िंदगी मौत से मिल रही है गले। बाँध लो अपने सर से कफन साथियों, बाँध लो अपने सर से कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। बलिदानी सैनिक अन्य सैनिक साथियों को कहता है, मेरे सैनिक साथियों, हमने देश के लिए जो बलिदान किए हैं, उसकी राह कभी सूनी नहीं होनी चाहिए। देश के लिए मर मिटने वाले सैनिकों के नए नए जत्थे तैयार होते रहने चाहिए। उन्हें बलिदान के लिए सहर्ष आगे आते रहना चाहिए। एक बार हमने यह संघर्ष और बलिदान का उत्सव मना लिया तो फिर अगला उत्सव विजय का ही होगा। आशय यह है कि बलिदान के पथ पर हमें विजय अवश्य प्राप्त होगी। देखो, आज ज़िंदगी खुद आगे बढ़कर मौत को गले से लगा रही है। आशय यह है कि संघर्षशील नवयुवक उत्साहपूर्वक बलिदान देने को तैयार हैं। मेरे साथियों, देश के लिए मर मिटने का अवसर आया है। तुम अपने बलिदान के लिए तैयार हो जाओ। हम तो बलिदान करके दुनिया से जा रहे हैं। अब यह देश तुम्हारे सहारे छोड़कर जा रहे हैं। इसे शत्रुओं से बचाकर रखना। अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। काव्यांश चार का आनंद लीजिए। खींच दो अपने खून से जमी पर लकीर, इस तरफ़ आने पाए न रावण कोई। तोड़ दो हाथ अगर हाथ उठने लगे, छू न पाए सीता का दामन कोई। राम भी तुम तुम ही लक्ष्मण साथियों, राम भी तुम तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। यह जोशीला गीत देश के लिए शहीद होने वाले सैनिक मृत्यु को किस प्रकार गले लगाने से पहले अन्य सैनिकों को संबोधित करते हैं, उस संबंध में कहा गया है। सैनिकों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि तुम अपने खून से धरती पर एक ऐसी लक्ष्मण रेखा खींच दो कि कोई भी रावण अर्थात दुश्मन इस लक्ष्मण रेखा को पार करने की हिम्मत न कर सके। अर्थात ऐसा भय दुश्मन के मन में भर दो कि हमारे देश की सीमा में कदम रखने की वह सोच भी न सके। यदि किसी शत्रु का हाथ भारत माता की ओर बढ़े तो उसे तुरंत काट डालो।
भारत माता के सम्मान को किसी भी तरह कोई भी ठेस नहीं लगनी चाहिए। जिस प्रकार सीता की रक्षा हेतु राम और लक्ष्मण ने पापी रावण का सर्वनाश कर दिया था, उसी प्रकार तुम्हें भी राम लक्ष्मण की भांति अपने शत्रुओं का नाश कर भारत माता को सुरक्षित करना है। तुम ही राम हो, तुम ही लक्ष्मण हो, स्वयं को पहचानो, तुम ही भारत के रक्षक हो, रखवाले हो। अब हम यह देश तुम्हारे हवाले करके दुनिया से जा रहे हैं, इसकी रक्षा करना, क्योंकि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, राम भी तुम तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। यह गीत वर्ष उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर बनने वाली फिल्म हकीकत के लिए लिखा गया था। आप सभी को हकीकत फिल्म का यह गीत अवश्य सुनना चाहिए। रोंगटे खड़े कर देने वाला यह गीत आज भी भारतीय सेना के लिए एक यादगार नगमा है। तो सुनिए हकीकत का यह जोशीला गीत।
वतन साथियों, कर चले हम फ़िदा जान तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों।
जय हिंद, जय भारत।